आज का हमारा विषय है ठोस कचरा प्रबंधन। ठोस कचरा प्रबंधन से क्या आशय है और इसके क्या लाभ हैं, क्या उपाय हैं, हम इसके बारे में अध्ययन करेंगे। ठोस कचरा प्रबंधन के बारे में देखिए, आधुनिक काल में तेजी से बढ़ते शहरीकरण, औद्योगिकीकरण तथा वातावरण प्रदूषण के प्रति लापरवाही ने शहरों में ठोस कचरे की समस्या पैदा कर दी है, जिसके कारण शहरों में गंदगी जनित बीमारियाँ फैलने लगी। तो इस समस्या के निवारण के लिए शहरी निकायों में ठोस कचरा प्रबंधन या कचरा निस्तारण कार्यक्रम शुरू किया गया है। ठीक है, क्या कार्यक्रम है? ठोस कचरा निस्तारण कार्यक्रम शुरू किया गया है। ठीक है, या ठोस कचरा प्रबंधन भी कह सकते हैं आप, शहरों में बनाया गया। लंदन में जन स्वास्थ्य एवं सफाई नियंत्रण कानून, कहाँ पर? लंदन में जन स्वास्थ्य एवं सफाई नियंत्रण कानून अठारह सौ सत्तावन में बनाया गया था। इस कानून में सभी शहरी परिवारों के लिए अनिवार्य किया गया था कि वे अपने घरों का कचरा बंद कूड़ेदानों में रखें। तो ये कानून अठारह सौ सत्तावन में बना, जन स्वास्थ्य एवं सफाई नियंत्रण कानून। ठोस कचरा प्रबंधन कार्यक्रम अभी शहरों तक ही सीमित है। शहरी क्षेत्रों में नगर निकायों द्वारा बुनियादी एवं आवश्यक सेवाओं में ठोस कचरा प्रबंध कार्य शामिल किया गया। ठोस कचरे से क्या मतलब है? तो आप देखिए, सबसे पहले ठोस कचरे से मतलब है कि घरों, कारखानों, उद्योगों, अस्पतालों, अन्य संस्थानों से निकलने वाला सूखा और गीला अनुपयोगी सामान, जिसे हम कूड़ा कहते हैं। इसके अलावा सब्जी और फलों के छिलके, अंडे के खोल, बचा हुआ खाना, कागज़, पैकिंग सामग्री, डिब्बे, ऑर्गेनिक अनऑर्गेनिक पदार्थ, बैटरी, सेल, बल्ब, टूटे हुए थर्मामीटर, विषैले पदार्थ, रेडियो एक्टिव पदार्थ, विस्फोटक सामग्री, ये सब के सब ठोस कचरे में आते हैं। तो ये सब ठोस कचरे के अंतर्गत आते हैं। तो अब इनका निस्तारण होना भी बहुत ज़रूरी है। अब सबसे पहले देखिए कि ठोस कचरा प्रबंधन से क्या मतलब है, ठोस कचरे का प्रबंधन करना क्या होता है। तो ठोस कचरे का प्रबंधन से आशय है कि वातावरण एवं वातावरण एवं जन स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव डाले बिना प्रतिकूल प्रभाव डाले बिना ठोस कचरे का उपचार, निस्तारण, पुनः प्रयोग, पुनः चक्रण और ऊर्जा में परिवर्तित करने की प्रक्रियाओं का संचालन या प्रबंधन करना ही। फिर से पढ़ती हूँ कि ठोस कचरा प्रबंधन से क्या आशय है। वातावरण एवं जन स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव डाले बिना ठोस कचरा का निस्तारण, उपचार, पुनः प्रयोग होना, पुनः चक्रण होना, ऊर्जा में बदलना, उसका संचालन और प्रबंधन करना ही ठोस कचरा प्रबंधन कहलाता है। ठोस कचरा प्रबंधन पर केंद्र सरकार ने ठोस कचरा प्रबंधन के लिए नियम बनाए हैं। इन नियमों में राज्यों का दायित्व है कि वे शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों के स्थानीय निकायों को ठोस कचरा प्रबंधन का प्रशिक्षण दे, ट्रेनिंग दे।
उनको सुझाव दे, नए संसाधन उपलब्ध कराए, ठोस कचरा प्रबंधन जो है वो नए नए शोध कार्य करें, विकास कार्य हो, उपयोग की सुविधाएँ भी उपलब्ध कराएँ। शहरों में जनसंख्या बढ़ने से कचरा भी बढ़ रहा है। एक अनुमान के अनुसार, अनुमान क्या है कि एक लाख से पाँच लाख तक की आबादी जहाँ पर है शहरों में, वहाँ 210 ग्राम कचरा रोज प्रतिदिन प्रति व्यक्ति उत्पादन होता है। यानी एक व्यक्ति रोज 210 ग्राम कचरा उत्पादन करता है। पाँच लाख से ज़्यादा अगर आबादी है तो पाँच लाख से ज़्यादा आबादी वाले शहरों में 500 ग्राम कचरा प्रति व्यक्ति दर से उत्पादन होता है। तो पाँच लाख से ज़्यादा आबादी है तो वहाँ 500 ग्राम कचरा और 200 और जहाँ पर एक लाख से पाँच लाख तक की आबादी है वहाँ 210 ग्राम कचरा प्रतिदिन प्रति व्यक्ति उत्पादन करता है। फिर देखिए आप ठोस कचरे के लिए प्रबंधन की प्रक्रिया, अब क्या करे सरकार कि इस कचरे का प्रबंधन हो सके, तो आइए देखते हैं। जनता द्वारा निर्वाचित <clears throat> जनता द्वारा निर्वाचित शहरी निकायों के जनप्रतिनिधियों और अधिकारियों ने ठोस कचरा प्रबंधन का कार्य निकायों में नियुक्त मुख्य जो सफाई कर्मचारी है उनको सौंप रखा है। नियमित और ठेका पद्धति पर नियम नियुक्त सफाई कर्मचारी घरों को कूड़े कर्मचारी कूड़ों को घरों और अस्पतालों और अन्य प्रतिष्ठानों से लेकर आते हैं, कूड़ा संग्रहण करते हैं, केंद्रों पर इकट्ठा करते हैं। कूड़ा संग्रहण केंद्रों से परिवहन के विभिन्न साधनों जैसे बंद ट्रकों, खुले ट्रकों, ट्रैक्टर ट्रॉलियों तथा घोड़ा गाड़ियों द्वारा ठोस कचरा निस्तारण केंद्रों पर ले जाया जाता है। कचरा निस्तारण केंद्र पर कचरा उत्पादन स्थलों के अनुसार अलग अलग श्रेणियों में बांट कर रखा जाता है, जैसे घरेलू कचरा अलग, अस्पताल का कचरा अलग, ठीक है, घरेलू कचरा अलग से रखा जाता है, अस्पताल का कचरा अलग से, औद्योगिक कचरा अलग, विनिर्माण सामग्री का कचरा अलग। तो कचरों को भी अलग अलग तरीके से रखा जाता है, व्यापारिक प्रतिष्ठानों का कचरा अलग, तो अलग अलग तरीके से अलग अलग कचरा रखा जाता है। इस कचरे में निहित अवयवों के अनुसार अलग अलग कार्य किया जाता है, जैसे जैविक कचरा पदार्थ, अजैविक कचरा पदार्थ, प्लास्टिक शीशी, धातुएँ, कागज, बैटरी, खतरा संभाव्य पदार्थ, विषैले पदार्थ, ज्वलनशील पदार्थ, विस्फोटक पदार्थ, रेडियो धार्मिक पदार्थ, संक्रमण रोग फैलाने वाले पदार्थ। तो इन सब पदार्थों को जो है वो अलग अलग अवयवों के अनुसार रखा जाता है। ठीक है, अब ये है कि इनके लिए हम उपाय क्या कर सकते हैं, तो उपाय जानना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, उपाय देखिए आप, कचरे को निस्तारण के उपाय। तो सबसे पहला है कचरा न्यूनीकरण और पुनः प्रयोग, कचरे का पुनः चक्रण, कचरा संग्रहण, उपचार और निस्तारण और भस्मीकरण, गैसीकरण और पायरोलिसिस। ठीक है, इस प्रकार इसके हम पढ़ेंगे।